हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। मैं जैसलमेर का जो ब्लॉग था वो बना के वापस आ चुका हूं और अभी हम एक और नया व्लॉग बनाने जा रहे हैं। तो कैमरामैन पर मेरे साथ है मेरा छोटा भाई। तो अभी हम यहाँ गांव में सर्दियों के मौसम में खासकर बेर खाए जाते हैं। आपको पता होगा कि बेर छोटे छोटे खट्टे मीठे यहाँ पर बेर होते हैं, वो अभी हम खाने जा रहे हैं। तो चलो लेट्स गो। तो दोस्तों अभी हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर कुछ खेत हैं जहाँ पर फसल को काट दिया गया है। यहाँ पर बाजरी बोई गई थी और मेरे आगे थोड़े से कदमों पे ही मेरा छोटा भाई चल रहा है। तो मैं अभी तेज तेज कदमों से चल रहा हूँ। ये मेरा छोटा भाई आप देख सकते हैं।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब?
अच्छा,
तो अभी मैं हम जा रहे हैं यहाँ पर बेर खाने के लिए एंड हम दोनों हैं और कोई साथ में नहीं है। एंड बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर बेर के पेड़ पौधे हैं, वो आपको दिखाएंगे।
अच्छा, और अभी मुझे नजर आ रहा है कि धूप भी सूर्य अस्त हो रहा है, आप देख सकते हैं।
एंड vlog
तो मेरे पीछे का आप, अच्छा आप देख सकते हैं कि हम आपको जूम करके दिखाएंगे।
यहाँ पर देखो गाइस, आपको एक हिरण है, हिरण और वाह यार क्या गाइस,
तो दोस्तों आखिरकार हम एक बेर के पेड़ के नीचे पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं कि मेरा भाई बेर खा रहा है। कितने मीठे मीठे बेर होंगे, दिखाओ हमारे फ्रेंड्स को।
देखो ये
आप देख सकते हैं कि बहुत मीठे बेर हैं।
बहुत ही मीठे वो रहे हैं। चलो
मैं भी खाकर टेस्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही मीठे बेर हैं, मुझे काफी अच्छे लग रहे हैं।
बहुत
मैं बचपन में बहुत सारे ऐसे बेर खाता था, अभी सर्दियों में पहली बार बोर खा रहे हैं। आपको कैसा लग रहा है?
बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड ये इसी मौसम में होते हैं, आपको पता होगा, मतलब गर्मियों के माहौल में, क्योंकि ये ऐसे ही पौधे हैं जो रेगिस्तान और राजस्थान में होते हैं।
अच्छा। अच्छा,
बहुत ही अच्छे हैं, इसकी आप खाओगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा।
हाँ, तो आप दोस्तों मैं आपको इसका पेड़ भी दिखाने की कोशिश करता हूँ।
तो अभी हम खाते हैं, देखते हैं।
जो बेर का पेड़ होता है, आप देख सकते हैं कि ये बेर का पेड़ है।
तो अभी हमने बेर खा लिए, बेर काफ़ी मीठे थे, मुझे काफ़ी अच्छे लगे और मेरे छोटे भाई को भी बोर काफ़ी अच्छे लगे। हमें यहाँ देसी लैंग्वेज में बेर को बोर बोलते हैं, हालांकि सही जो हिंदी वर्ड है उसमें हम कहते हैं बेर। खैर इसको इंग्लिश में प्लम भी कहते हैं। तो हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं और आप देख सकते हैं कि आपको राजस्थान में बहुत सारे आग के पेड़ मिल जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि ये आग का पेड़ है, आप देख सकते हैं। बेर का एक और पेड़ है, हम इसके और मीठे बेर खाने की कोशिश करते हैं।
ये देख सकते हो बहुत ही ज्यादा इस पर लगे हैं, देखो
आप देख सकते हैं बहुत सारे बेर लगे हुए आप देख सकते हैं। तो हम आनंद उठाते हैं धीरे धीरे।
बहुत ही ज्यादा।
खैर हमने काफी बेर ले लिए थे, धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं।
एंड अभी चलते आगे और कुछ व्यू होता है तो।
आप देख सकते हैं कि हम शाम का मौसम हो चुका है, सूरज भी यहाँ से ढल चुका है। मेरे पास ईयरफोन है, मैं गाने सुनने के लिए लेके आया था, लेकिन आपके लिए मैं vlog बना रहा हूँ। खैर काफी इंटरेस्टिंग vlog होने वाला है ये, आप लास्ट तक बने रहिए हमारे vlog पर। मैं आपके लिए और भी ट्रैवलिंग vlog भी लाने की कोशिश करता हूँ। और आप सुन सकते हैं कि यहाँ कुछ चिड़ियों की भी आवाज़ है। यहाँ पर ये गेट लगा हुआ है, मेरा छोटा भाई गेट को वापस लगा रहा, आप देख सकते हैं। चलो धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम एक छोटा सा पहाड़ है, पर्वत कह सकते हैं, यहाँ नेटिव लैंग्वेज में इसको क्या कहेंगे मुझे नहीं पता। तो अभी हम सोच रहे हैं कि यहाँ पर हम चढ़ेंगे। आप देख सकते हैं कि मुझे एक नील गाय भी दिख रही है, आप देख सकते हैं कि वो भाग रही है। शाम का समय है और मेरा छोटा भाई धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, आप देख सकते हैं।
सो गाइस अभी कैमरा मेरे पास है और अभी मेरा भाई ऊपर जा रहा है एंड मेरे पास है तो मैंने थोड़ा vlog भी शूट कर रहा हूँ। एंड चलते हैं ऊपर। ये देख सकते हो बहुत ज़्यादा ढलान है, उसके ऊपर चढ़ना पड़ रहा है। वैसे मेरा भाई ऊपर जा रहा है एंड चलते हैं ऊपर। बहुत ही ज़्यादा यहाँ का व्यू देखिए बहुत ही ज़्यादा कूल नजर आ रहा है। ये राजस्थान है एंड मेरा भाई वहाँ पर जा चुका है, मेरे को भी जाना पड़ेगा। चलिए चलते हैं, लेट्स गो। सो एवरीवन अभी मैं ऊपर पहुंच चुका हूँ एंड ये रहा मेरा भाई। लो कर लो लॉगिन।
तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? अभी कैमरा आ चुका है मेरे पास और हम अभी शाम की सबसे खूबसूरत नज़ारे का आनंद ले रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे सूरज भी पूरा ढल गया है। यहाँ पर आ, कुछ पत्थर भी है और मेरा छोटा भाई कुछ कहना चाहते हैं।
अभी यहाँ पर अभी यहाँ पर हम फोटोशूट भी करेंगे जो आपको Instagram पर मिल जाएंगे।
अच्छा हाँ हाँ, Instagram पर हमें फॉलो भी कर लीजिए।
अभी हम फॉलो भी कर लेना Instagram पर आपको।
तो दोस्तों काफी खूबसूरत vlog होने वाला है। ये आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे कुछ आ, आ, कांटीदार झाड़ियां भी है, बेर के पेड़ भी है, केर के पेड़ भी है।
यहाँ का व्यू देखो।
केर के अभी फल नहीं लगे, सूख चुका है, लेकिन राजस्थान में और रेतीले धोरों में जहाँ मरुस्थल है, मरुस्थलीय इलाका है, वहां पर बहुत सारे केर होते हैं, खेजड़ी होती है, बेर होते हैं, कुमटिया होते हैं। तो आप अगर जोधपुर राजस्थान के मरुस्थल क्षेत्र से बिलोंग करते हैं या राजस्थान से हैं या कहीं भी जगह से हैं, आपने राजस्थान के बारे में पढ़ रखा है तो आप राजस्थान की विशेषताओं के बारे में जरूर जानते होंगे।
और अभी शाम का समय है और मंद मंद यहाँ पर अभी आ, सर्दी भी पड़ रही है। हालांकि बहुत सर्दी कम है, इसलिए मैं इनर पहन के आया हूँ, मुझे थोड़ी सी कम सर्दी लग रही है। तो दोस्तों तो दोस्तों अभी हमने फोटो शूट कर लिया है और अब अभी हम थोड़े से थक गए तो अभी हम बैठ गए।
सो एवरीवन, यहाँ पर हमने पूरे अच्छी तरीके से घूम लिया एंड फोटो शूट भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। एंड ये रहा मेरा भाई, अब वीडियो को एंड करने का टाइम आ गया। अब मेरा भाई आपको कुछ बताएगा।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी हम वीडियो ख़त्म करते हैं। हमने शाम का काफ़ी आनंद उठाया, बेर भी खाए, बेर काफ़ी मीठे थे। मैं अभी वापस Instagram अपना चला रहा हूँ, तो मुझे Instagram पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं अपनी लिंक डाल दूंगा। तो मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।